पड़ाव में नवरात्र के दिन थे। इन विशिष्ट दिनों में बाबा जी न तो अधिक बातचीत ही करते थे, न ही अखबार या समाचार इत्यादि में कोई भी रुचि दिखाते थे। भगवती विषयक बात हो, प्रश्न हो तो अवश्य ध्यान दे दिया करते थे। एक व्यक्ति ने आकर सादर प्रणाम किया, फिर धीमे शब्दों में कुछ कहने लगा। बाबा जी ने हाथ के इशारे से उसे रोका, हमसे पूछा, यह क्या कह रहे हैं? सुनाई नहीं देगा तो उत्तर कैसे देंगे? श्री दुर्गा सप्तशती के बारे में पूछ रहे हैं, हमने कहा। क्या पूछ रहे हैं? दुर्गा जी की स्थापना किए हैं, सप्तशती का अनुष्ठान करना चाहते हैं। ठीक है, बाबा जी ने अनुमति देते हुए कहा, कर सकते हैं। प्रणाम करके वह चला गया। बाबा जी कुछ सोचती सी आवाज़ में बोले, इनके लिए भगवती का दुर्गा स्वरूप सही है। नवरात्र में तो दुर्गा जी ही पूजी जाती हैं। हमारी विधि से अनुष्ठान करने से आदिशक्ति काली साक्षात माँ स्वरूप क्षमामय बहुत हैं। कुछ इधर उधर हो जाने पर भी वहाँ क्षमा ही क्षमा है। दुर्गा जी क्षमामय नहीं है? हमने पूछा। वह भी अवश्य हैं, परंतु अनुष्ठान में, विधि विधान में, व्यवहार में, शब्दों में ध्यान न देने पर सफलता कम मिलती है और ऐसा भी है कि मैया अपना रोष भी प्रकट कर दें। रोष? गलती हो जाने पर? नहीं, वो नहीं। अब देखिए, एक बार एक महाशय के स्थान पर बहुत धूमधाम से नवदुर्गा का उत्सव था। कुछ लोग कुर्सियों पर बैठे थे, अधिकतर भूमि पर यथास्थान थे। कुर्सी पर बैठे हुए दो तीन व्यक्तियों को किसी अदृश्य शक्ति ने जैसे धक्का दे दिया हो, वह भत से भूमि पर गिर पड़े। सचमुच ऐसा हुआ क्या? हाँ, वह बोले, श्रद्धा से, नम्रता से न बैठे होंगे। परंतु इस प्रकार का प्रहार भी तो बहुत सौभाग्य की बात है, शक्ति की अनुकंपा है। बाबा जी मुस्कुराए, बुद्धि अच्छी है तो अनुकंपा जभी ना समझेंगे, अहंकार हो तो यह अनुकंपा भयप्रद लगेगी। तो क्या सचमुच दुर्गा जी ने धक्का दिया था उन्हें? वह लोग कहते थे कि पहले उन्हें पायल की ध्वनि सुनाई दी, फिर जैसे किसी ने कुर्सी से नीचे गिरा दिया। कैसी मीठी घटना है, हमने तनिक हंस कर कहा। हमारे पास आए थे, भयभीत थे। तो आपने क्या कहा? कुछ नहीं। हमने कहा भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है, माँ का स्मरण करो, गुरु का स्मरण करो।
सुना है सप्तशती का अनुष्ठान करने वाले मनोवांछित पा जाते हैं। सब ग्रंथ लड़ाई ही लड़ाई से भरे हुए हैं। वह तनिक उकता कर बोले, रामायण में लड़ाई, महाभारत महालड़ाई, परंतु सप्तशती की लड़ाई तो प्रकाश और अंधकार की सतत लड़ाई जो हमारे संसार में प्रतिक्षण है, उसकी ओर इंगित करती है। नहीं बाबा जी? वह चुप रहे। हमने आगे कहा, वास्तव में यह युद्ध तो कुछ नारकीय आत्माओं और उच्च आत्माओं के संघर्ष की घोषणा है, जो पृथ्वी के इतर लोक में घटती है। देवता स्वरूप उच्च आत्माओं की हार होने से पहले महाशक्ति स्वयं प्रकट होकर सहाय होती हैं। हूँ। इसीलिए किसी घर में क्लेश हो, व्यक्तियों का आपस में द्वेष हो या मनमुटाव रहता हो, तो सप्तशती का ध्यान देकर किया हुआ पाठ बहुत लाभ करता है। आपकी क्या राय है बाबा जी? ठीक कह रही हैं आप, बाबा जी ने उत्तर दिया। अपने को अपने सामने स्थापित करके किया हुआ अनुष्ठान क्यों न फल देगा। बाबा जी की महासमाधि के पश्चात चैत्र की नवरात्र में हमने दो पाँच क्षण के लिए उन्हें देखा। वह कमरे के एक छोर से दूसरे तक दुर्गा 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 कहते हुए अदृश्य हो गए थे।